अस्सलाम वालेकुम welcome to cook with Noor. आज हम बनाएंगे इजी चिकन पुलाव। इसके लिए हमको जिन चीज़ों की ज़रूरत है वो नोट कर लेते हैं। हमको चाहिए 400 ग्राम Basmati rice, जिसको हमने भिगा के रख दिया है 40 से 45 मिनट के लिए। फिर हमको चाहिए 250 ग्राम boneless चिकन, जिनको हमने स्ट्रिप्स में काट लिया है। 1 कप शिमला मिर्च, जिनको भी हमने लंबाई में काटा है। 2 Tbsp अदरक लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट है। 4 Tbsp Oil है, इसकी जगह पे आप घी या बटर भी ले सकते हैं। हाफ टी स्पून हल्दी है, हाफ टी स्पून मिर्च पाउडर है, हाफ टी स्पून काली मिर्च पाउडर है, 1 Tbsp Tandoori Masala है, ये होममेड Tandoori Masala है। हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर है, नमक हस्बे जायका है, हरी मिर्च कटी हुई और हरा धनिया कटा हुआ। इसमें पानी रखा हुआ है उबलने के लिए। ये जितना चावल हो उसके 4 गुना पानी, थोड़ा न, हस्बे जायका नमक और थोड़ा तेल डालकर बॉईल करने के लिए रखा हुआ है। इसमें हम जैसे ही बॉईल हो जाएगा चावल डाल देंगे और चावल जब तक 80% पक नहीं जाते तब तक हमें इसको उबालना है। अब ये पक चुके हैं, इसके बाद हम हमको ड्रेन कर लेंगे। अब एक खुले बर्तन में तेल गरम करें, उसमें हरी मिर्च डाल दें। हरी मिर्च का थोड़ा सा फ्लेवर आना शुरू हो जाए, फिर उसमें अदरक लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट डालकर उसको थोड़ी देर के लिए फ्राई करेंगे। जब ये फ्राई हो जाए और खुशबू आने लगे तो उसमें चिकन डाल दें। चिकन को तेज़ आंच पर पकाए इस वक्त तक जब तक कि उसका रंग चेंज ना हो जाए और खुशबू ना आने लगे। चिकन वैसे तो फ़ौरन पक जाता है, जब ये पक जाए तो उसमें बाकी तमाम मसाले डाल दें और उसको अच्छी तरह से फ्राई करें कि मसालों का जायका उभर कर आए। फिर हरी, फिर शिमला मिर्च कटी हुई शिमला मिर्च डाल दें और उसके थोड़ी देर बाद ही चावल को डाल दें। ये उबले हुए, ये 80% चावल, ये उबले हुए 80% चावल है, उसको आप जो है इसी में पक जाएंगे, दम पर लगाने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आपके पास पहले से रखा हुआ चावल है तो ये फ़ौरन बन जाएगा, अदरवाइज़ अगर थोड़ा कम पका हुआ चावल है तो थोड़ा वक्त लेगा, आप दम पे भी लगा सकते हैं। जब चेक कर लीजिए कि उसमें कैसे हुआ है, फिर उसके बाद उसको डिश आउट करेंगे। उम्मीद है आपको मेरी ये recipe पसंद आएगी। मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिए और अगर आपको कोई recipe देखनी है तो कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइए। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।